हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं आशा करता हूं आप लोग काफ़ी बढ़िया होंगे और अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी काफ़ी बढ़िया से और लगन के साथ कर रहे होंगे। आज के इस नए वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर अध्याय नंबर छः ncert का शॉर्ट्स नोट्स बनाएंगे और साथ ही साथ समझेंगे बहुत बेहतरीन तरीका से। हमारा चैप्टर का नाम है जैव प्रक्रम, या इसको इंग्लिश में बोलते हैं life process. इससे आपकी बोर्ड परीक्षा में हो सके तो पाँच नंबर के प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखिए, सबसे पहले हम लोग इसमें समझेंगे जैव प्रक्रम, और जैव प्रक्रम को समझेंगे। जैव प्रक्रम को समझने से पहले आपको मैं बता दूं कि आपको इससे पहले थोड़ी सी बेसिक जानकारी होना चाहिए, तब जाके ये चैप्टर अच्छी से समझ में आएगा। तो नौवीं कक्षा में आप लोग सजीव और निर्जीव के बारे में पढ़ के आ चुके होंगे, तो एक बार उसको रिवीजन कर लीजिएगा, ताकि अगर अच्छी से पढ़े होंगे तो याद है तो अच्छी बात है, और नहीं पढ़े होंगे तो एक बार रिवीजन कर लीजिएगा ताकि जैव प्रक्रम समझने में कोई परेशानी ना हो सके। तो आइए समझते हैं सबसे पहले आखिर जैव प्रक्रम होता क्या है और जैव प्रक्रम किसे कहते हैं। तो देखिए, यह प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा 2020 में शायद पूछा हुआ है दो नंबर से के लिए कि जैव प्रक्रम से आप क्या समझते हैं। तो जैव प्रक्रम से क्या समझते हैं, सबसे पहले कैसे लिखेंगे ये देखिए। वे सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से, यानी कि सम्मिलित रूप से सजीव शरीर, ध्यान रखना है, सजीव शरीर का अनुरक्षण करते हैं उसे जैव प्रक्रम कहा जाता है। अब भाई यहाँ पे आया अनुरक्षण, अनुरक्षण से क्या तात्पर्य है। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीर का निशान देकर लिखा है कि अनुरक्षण से तात्पर्य है शरीर के रख रखाव से। आप ऐसे भी बोल सकते हैं वे सभी प्रक्रम जिसमें शरीर का रख रखाव किया जाता है उसे जैव प्रक्रम कहते हैं। आप ऐसे भी परिभाषित कर सकते हैं वे सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से सजीव शरीर का अनुरक्षण करते हैं उन्हें जैव प्रक्रम कहते हैं। मुझे आशा है कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि जैव प्रक्रम क्या होता है। इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपने Copy में नोट्स बनाते चलिएगा, क्योंकि मैं सभी चैप्टर का और सभी सब्जेक्ट का हो सके तो तैयारी बेस्ट से कराऊंगा आपको। अक्टूबर से शुरू हो गया है हमारा टारगेट बैच। अब इसमें हमारा अगला टॉपिक है अनुरक्षण। सॉरी, अनुरक्षण से क्या तात्पर्य है। तो अनुरक्षण से तात्पर्य क्या है, शरीर के रख रखाव से। अब इसका अगला टॉपिक हम समझते हैं कि पोषण, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं न्यूट्रिशन। पोषण का अर्थ क्या होता है, पोषण किसे कहते हैं। ठीक, ये हमारा ncert का दूसरा टॉपिक है पोषण। तो पोषण देखिए क्या होता है। पोषण, पोषण वह जैव प्रक्रम है, यानी कि ये जैव प्रक्रम का भाग है। तो पोषण वो जैव, जैव प्रक्रम है जिसके अंतर्गत कोई जीव भोजन ग्रहण करते हैं। क्या करते हैं, भोजन को ग्रहण करते हैं, यानी कि खाते हैं और ऊर्जा की प्राप्ति करते हैं, उन्हें पोषण कहा जाता है। समझ गए कि पोषण क्या होता है। एक बार ध्यान से सुनिएगा फिर से दोस्तों कि पोषण वह जैव प्रक्रम है जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत कोई जीव भोजन ग्रहण करते हैं। जैसे कि हम लोग हो गए, भोजन को ग्रहण करते हैं और उसे हम क्या प्राप्ति होती है, ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो ये सभी प्रक्रिया क्या कहलाती है, पोषण कहलाती है। आप लोग समझ गए होंगे कि पोषण क्या होता है। ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए, आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए। तब तक बढ़ते हैं हम इसके अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है हमारा पोषण का प्रकार, यानी कि टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन। तो पोषण आप लोग समझ गए होंगे, तो अगला टॉपिक को समझते हैं हम।
आइए इसमें हम लोग समझते हैं अब पोषण के प्रकार।
चलिए
इससे पहले मैंने पोषण को बताया है कि पोषण क्या है। तो पोषण वह जैव प्रक्रम है, यानी पोषण एक क्या है, जैव प्रक्रम का एक भाग है जिसमें कोई जीव भोजन को ग्रहण कर उसे ग्रहण कर ऊर्जा की प्राप्ति करता है। तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, पोषण बोलते हैं। तो पोषण कितने तरह का होता है, तो पोषण दो तरह का होता है। कितने तरह का होता है, दो तरह का होता है। पहला है स्वपोषण और दूसरा है परपोषण। तो सबसे पहले इसमें हम लोग समझेंगे कि स्वपोषण आखिर होता क्या है, जिसे ऑटोट्रॉफ भी बोलते हैं अंग्रेजी में। स्वपोषण देखिए, पोषण की एक प्रकार की विधि है। क्या है, पोषण का एक प्रकार का प्रकार है। क्या है, प्रकार है। तो इसको हम लोग कैसे परिभाषित करेंगे, ये देखिए, पोषण की वह विधियाँ जिसमें कोई जीव स्वयं भोजन बनाते हैं, अर्थात अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर नहीं रहते हैं, उन्हें स्वपोषण कहते हैं। और ये जो जीव क्या कहलाता है, स्वपोषी जीव कहलाता है। जैसे कि मान लीजिए आपका हरा पेड़ पौधा हो गया, यह किसी दूसरे जीव पर निर्भर नहीं रहता है, तो ये क्या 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 कहलाए, ये स्वपोषी जीव कहलाते हैं। हरे नील हरित सवाल हो गए, तो ये सब क्या हुए, स्वपोषी स्वपोषी के उदाहरण हैं। ठीक, तो स्वपोषण आप लोग समझ गए, जिसमें स्वयं भोजन बनाया जाता है उसे स्वपोषण कहते हैं। ठीक है, अब जिसमें है परपोषण। परपोषण पहले ही है पर, पर यानी कि किसी दूसरे पर निर्भर होगा, यानी पोषण की वह विधियाँ जिसमें कोई जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, अर्थात अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहते हैं, उन्हें क्या बोलेंगे, उन्हें परपोषण बोलते हैं। और ये जीव क्या कहलाते हैं, और परपोषी जीव कहलाते हैं। जैसे कि मनुष्य हो गया, जानवर हो गया, हम लोग क्या दूसरे जीव पर निर्भर है कि नहीं। जैसे कि मान लीजिए हरे पेड़ पौधे हो गए, और जिस वो आप भोजन बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा, और उसके जो उत्पाद उत्पन्न होते हैं तो हम लोग उससे खाते हैं, तो हम लोग क्या हुए, परपोषण, परपोषी जीव हुए। ठीक, परपोषी जीव हुए। अब इसमें है कि परपोषण को भी तीन वर्गों में बांटा गया है। वो तीन वर्ग कौन कौन से है, आइए देखते हैं। पहला है प्राणी संभोजी और दूसरा है परजीवी पोषण, उसके बाद तीसरा है मृतोपजीवी परपोषण। तो प्राणी संभोजी का कहने का अर्थ है कि ये प्राणी के समान भोजन करता होगा। जैसे कि हम लोग हो गए, कुत्ता हो गया, सियार हो गया, बिलार हो गया, ये सब क्या हैं, प्राणी के समान भोजन करते हैं, तो ये क्या प्राणी संभोजी पोषण कहलाता है।
और जो है पर परजीवी पोषण, परजीवी पोषण बहुत खतरनाक होता है। ये देखिए, किसी जीव के शरीर पर रहकर भोजन प्राप्त करेगा और बदला में उसे हानि पहुंचाता है। जैसे में आप अमरबेल देखे होंगे, अपने गांव देहात में अमरबेल देखे होंगे, पीला पीला छापा रहता है पेड़ पौधे पर और उसे अपना पोषण प्राप्त करते करते पेड़ को सुखा देता है, उस यानी कि उसको नष्ट कर देता है। यानी परपोषण की वह विधियाँ जिसमें कोई, अ, कोई जीव अपना भोजन उसे प्राप्त करता है और उसे बदले में हानि पहुंचाता है, तो उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, परजीवी पोषण कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हो गया इसमें मृत्युजीवी पोषण। तो मृत्युजीवी पोषण क्या होता है, देखिए परपोषण की वह विधियाँ होती है जिसमें कोई जीव मरे हुए, मरे हुए जीव पर, मरे हुए जीव से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, यानी मृत शरीर से भोजन प्राप्त करते हैं और उसे बदले में हानि नहीं पहुंचाते हैं, तो इसे क्या बोलेंगे, मृतजीवी परपोषण कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए गिद्ध हो गया, ये तो सब मरे हुए जीव जंतु को खाते हैं, तो इसे क्या बोलेंगे, मृतजीवी परपोषण कहते हैं। अब हम लोग समझते हैं कि स्वपोषण आखिर होता क्या है, फिर से एक बार, ठीक, लोग फिर से समझ लेते हैं इसमें स्वपोषण। स्वपोषण बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसी से हमारा चैप्टर जुड़ा हुआ है। देखिए स्वपोषण आखिर होता क्या है, तो पोषण का वह प्रक्रिया है, पोषण का वह प्रक्रिया है जिसमें कोई जीव स्वयं भोजन बनाते हैं, यानी कि खुद से भोजन बनाते हैं, अर्थात किसी दूसरे जीव पर निर्भर नहीं रहते हैं, उसे स्वपोषी पोषण, स्व, स्वपोषी पोषण कहते हैं और यह जीव स्वपोषी जीव कहलाते हैं। जैसे कि पेड़ पौधा हो गया, हरा पेड़ पौधा, ये सब क्या अपना भोजन स्वयं बनाते हैं सूर्य के प्रकाश के मदद से। उसके बाद हो गया नील हरित शैवाल, ये भी अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे कि स्वपोषण क्या होता है। उसके बाद हम लोग समझते हैं पौधों में पोषण, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारा, इससे ऑब्जेक्टिव प्रश्न बहुत सारे आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे। आइए हम लोग समझते हैं अब पौधों में पोषण। मैंने पोषण का परिभाषा बताया, उसके बाद पोषण का प्रकार बता दिया। उसके बाद हम लोग समझेंगे इसमें पौधों में पोषण। पौधों में पोषण कैसे होता है, तो देखिए सभी हरे पेड़ पौधे, जितने भी हरे पेड़ पौधे हैं वो सभी क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं और अपना भोजन वो स्वयं खुद बनाते हैं, वो किसी दूसरे जीव पर निर्भर नहीं रहते हैं। तो आइए इसमें समझते हैं कि पौधों में पोषण आखिर होता क्या है। तो देखिए सभी हरे पेड़ पौधे वो स्वपोषी होते हैं, यानी कि अपना भोजन वो स्वयं बनाते हैं, खुद से बनाते हैं। अतः यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। समझ गए हैं कि पौधों में पोषण कैसे होता है। तो पौधों में पोषण सभी हरे हरे पेड़ पौधे स्वपोषी होते हैं और यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब हम लोग समझेंगे इसमें कि प्रकाश संश्लेषण क्या है। देखिए प्रकाश संश्लेषण काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत वी वी आई टॉपिक है। आपके बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है कि आप प्रकाश संश्लेषण से क्या समझते हैं। शायद पाँच नंबर का किसी वर्ष पूछा गया है और किसी किसी वर्ष दो नंबर के वर्ष
दो नंबर के केवल पूछा गया है। तो आइए समझते हैं कि आखिर प्रकाश संश्लेषण होता क्या है। देखिए, प्रकाश संश्लेषण वास्तव में एक क्या है, रासायनिक अभिक्रिया है। क्या है, रासायनिक अभिक्रिया है, जिसमें हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड, जमीन से जल और खनिज लेकर सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में C six H twelve O six का निर्माण करते हैं तथा ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं, उसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। और देखिए, इसमें हमारा परिभाषा क्या है, वही परिभाषा जो मैंने परिभाषा बोला है वही परिभाषा लिखा है। तो प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है, यहाँ तक तो कि कोई दिक्कत नहीं है कि प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें हरे पेड़ पौधे हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से, ध्यान रखिएगा, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और जमीन से जल और खनिज लेकर सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में C six H twelve O six यानी कि कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं। अतः इसी प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे थोड़ी सी अच्छे अंक प्राप्त करने हेतु उपरोक्त परिभाषा से, यहाँ पे लिखेंगे उपरोक्त परिभाषा से, जो मैंने परिभाषा बोला है उसको एक बार समीकरण में कन्वर्ट कर देंगे। तो मैंने परिभाषा क्या बोला, प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है, तो रासायनिक अभिक्रिया है तो रासायनिक अभिक्रिया हमें दिखाना होता है, ठीक है। तो प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और ज़मीन से जल और खनिज लेकर सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में C six H twelve O six का निर्माण करते हैं और साथ ही साथ ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं, यानी ऑक्सीजन गैस को बाहर करते हैं, जिसे हम लोग क्या सांस के रूप में लेते हैं ऑक्सीजन गैस को। यह किससे प्राप्त होता है, जो पेड़ पौधे हैं उसी से प्राप्त होता है ऑक्सीजन गैस, जिससे हम लोग जीवित रहते हैं और सांस लेते हैं और बदले में क्या उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं। तो ये घटना क्या कहलाती है, प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। देखिए, प्रकाश संश्लेषण से ऑब्जेक्टिव भी बहुत सारे आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसको सबसे पहले इतना को स्क्रीनशॉट लीजिए, तब तक हम बढ़ते हैं इसके अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है प्रकाश संश्लेषण से संबंधित महत्वपूर्ण नोट्स। समझते हैं कुछ नोट्स में इंपॉर्टेंट बातें जिससे ऑब्जेक्टिव आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं और साथ ही साथ कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। और नोट्स का पहला पॉइंट है हमारा कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में उत्पाद के रूप में क्या निकलता है। यह ऑब्जेक्टिव में एक नंबर के लिए आपसे पूछा जा सकता है और आपके Board Exam में पूछा भी गया प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में उत्पाद के रूप में कौन सी गैस निकलती है, तो ऑक्सीजन गैस निकलती है। कौन सी गैस निकलती है दोस्तों,
ऑक्सीजन गैस निकलती है। ये सभी पॉइंट आपको नोट करना होगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट सभी के सभी पॉइंट हैं। आपके पास एक अच्छा खासा नोट्स भी तैयार हो जाएगा। और दूसरा है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे के पत्तियों में संपन्न होती है। आपसे पूछा जा सकता है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ पे संपन्न होती है, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के पत्तियों में संपन्न होती है, पौधों के पत्तियों में संपन्न होती है। याद रहेगा कि पौधों के पत्तियों में संपन्न होती है और इसीलिए पौधे को रसोई घर कहा जाता है। पौधे के पत्तियों को हम लोग रसोई घर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे कि पौधे के पत्तियों को रसोई घर क्यों कहा जाता है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे में, पौधे के पत्तियों में ही संपन्न होती है। क्लियर है। अब देखिए हम समझते हैं तीसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट है इसमें कि प्रकाश संश्लेषण के, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में चार पदार्थों की आवश्यकता होती है। वो चार पदार्थ कौन कौन से हैं, आपसे क्या पूछेगा इसमें बोर्ड परीक्षा में कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्न में से कौन पदार्थ की आवश्यकता नहीं है और इसमें से एक कोई गायब कर देगा। ठीक है, तो वहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है, यहाँ पे ऑक्सीजन कर देगा तो नहीं यही होगा, ऑप्शन नंबर यही सी हो जाएगा। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में चार पदार्थों की आवश्यकता होता है। वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले में सूर्य के प्रकाश, दूसरा में क्लोरोफिल और तीसरा में कार्बन डाइऑक्साइड और चौथा में चौथा में जल और खनिज। इस क्योंकि इसी से परिभाषा बना है कि प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें हरे पेड़ पौधे हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और ज़मीन से जल और खनिज लेकर सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में six six H two L O six का निर्माण करते हैं और साथ ही साथ ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं। इसी प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। ठीक, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कौन-कौन से पदार्थों की आवश्यकता होती है आप लोग जान गए होंगे, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और खनिज। तो यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, तब तक बढ़ते हैं हम इसके अगले टॉपिक। इसका अगला टॉपिक है प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण की दर लाल रंग के प्रकाश में सबसे अधिक होता है। यह भी आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की दर किस रंग में सबसे अधिक होता है। तो प्रकाश संश्लेषण की दर, प्रकाश संश्लेषण की दर लाल रंग के प्रकाश में, किसमें? लाल रंग के प्रकाश में सबसे अधिक होता है और नीले प्रकाश में सबसे कम होता है प्रकाश संश्लेषण की दरें। क्लियर है। अब देखिए पांचवा हम लोग बिंदु समझते हैं। पांचवा बिंदु है कि पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है। क्यों पाया जाता है? पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है जिसके चलते पत्तियाँ हरे रंग की होती हैं। यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि पत्ती, पेड़ पौधे की पत्ती हरी क्यों होती है? तो पेड़ पौधे की पत्तियाँ हरी इसलिए होती हैं क्योंकि इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लियर है, इससे भी ऑब्जेक्टिव बन सकता है। और क्लोरोफिल में ग्रेना नामक हरे रंग का रंजक पाया जाता है। क्या? ग्रेना नामक हरे रंग का रंजक वर्णक पाया जाता है, रंजक सॉरी वर्णक पाया जाता है, समझ गए, ठीक है। और इसके केंद्र में मैग्नीशियम धातु होती है। ये आपके बोर्ड परीक्षा ट्वेल्थ में पूछा हुआ प्रश्न है 2021 में कि मैग्नीशियम धातु किस में पाया जाता है, तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाया जाता है। क्लियर है। अब देखिए हम लोग समझते हैं इसमें छठा पॉइंट। छठा पॉइंट है हमारा कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बोहाइड्रेट यानी C six H twelve O six अणु का निर्माण किससे होता है। दे देगा ऑप्शन में सल्फर से, सल्फर डाइऑक्साइड से, ऑक्सीजन से, एच टू ए से। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में यानी कि C six H twelve O six का निर्माण कार्बन डाइऑक्साइड से होता है। समझ गए कि किससे होता है, कार्बन डाइऑक्साइड से होता है। सी ओ टू से निर्माण होता है किसका, C six H twelve O six यानी कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। और ऑक्सीजन का निर्माण जल से होता है। ऑक्सीजन का निर्माण किससे होता है, जल से होता है। अब देखिए हम लोग इसमें एक लास्ट पॉइंट समझते हैं, सो काफ़ी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण है। इसका लास्ट है इसमें प्रकाश संश्लेषण के लास्ट टॉपिक।
हम लोग समझते पॉइंट है।
लास्ट टॉपिक हमारा है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्तियों में बने भोजन को किस ऊतक के द्वारा पहुंचाया जाता है सभी भागों में। तो देखिए ये प्रश्न आपसे पूछेगा अगर ऑब्जेक्टिव में, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्तियों में बने भोजन का भोजन को फ्लोएम ऊतक के द्वारा, किसके द्वारा, फ्लोएम ऊतक के द्वारा पौधे के सभी भागों में संचित संचालित किया जाता है या संचित किया जाता है यानी कि पहुंचाया जाता है। और जाइलम ऊतक का क्या कार्य है, तो जाइलम ऊतक खनिज और जल को पत्तियों तक पहुंचाते हैं, खनिज और खनिज और जल को पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। इसलिए जाइलम और फ्लोएम को, इसलिए जाइलम और फ्लोएम को हम लोग संवहन ऊतक के नाम से भी जानते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से ऊतक को संवहन ऊतक भी कहते हैं, तो जाइलम और फ्लोएम को संवहन ऊतक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पत्तियों में बने भोजन को फ्लोएम, फ्लोएम ऊतक पत्तियों में बने भोजन को सभी भागों में पहुंचाते हैं और जाइलम ऊतक जो जल, जल के लिए, जल के लिए कार्य करते हैं और फ्लोएम ऊतक जो भोजन बनता है उसको सभी भागों में पहुंचाने का कार्य करते हैं। इसीलिए इसको, इसको संवहन ऊतक के नाम से भी जाना जाता है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा प्यारे दोस्तों, और शेयर करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आपके एक शेयर से किसी स्टूडेंट का कोरोना काल से पढ़ाई नहीं हुआ होगा तो उसको पढ़ाई अच्छी तरह से हो सकेगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तब तक मिलते हैं इसके अगले टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक्स।